विसमे इलाहिर रौख माने रौखीम अस्सलाम अलेकुम इवर्स उमीद आप सब खेरियत से होंगे अलहम्देला मैं भी खेरियत से हूँ तो आज हम यूट्यूब चैनल फजर किचनने बना रहे हैं पटेटो वजिटेबल स्नैक जो के बहुत ही मस्तार और बहुत ज़्यदा अब चलें इस इजी स्नैक को बनाने स्टार्ट करते हैं रेसिपी स्टार्ट करने से पहले छोड़ी सी रिकेस्ट लाल सब्सक्राबरन को क्लिक कीजिए साथ दी गई बेल एकन को प्रेस कीजिए तांके मेरी मेरी मादा रेसिपी का नॉटिफिकेशन आप भी पास सकें शेर को माळेट मैशन केंवेस को मीडियुम-साइज का प्याइश कंद दिया दा कें से चॉक कांद कर लिया है सिर्थे स्ष्ट मैड है안द कर देंगे ऑन एक मेरी मerg ने भी एकमानन कर देंग तिस में लाहरो माने रवाहिम अब इसमेया आड करेंगे sonja क hippie कि यून हैं वन कश्मीरी लाल मिर्च 1.5 टेबिल स्पून हल्दी 1.5 टी स्पून ब्लेक पेपर 1.5 टेबिल स्पून भुना पिसा गरम मसाला 1 टेबिल स्पून नामक या फिर हजबे जाइका बिसमे लाइर वाफ मानिर वाखीम तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब इन जीजों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब इसमे अट करेंगे हरा दनिया और हरा पोदीना हरा दनिया और हरा पोदीना अच्छी कौंटिटी में अट करेंगे और मिक्स करेंगे बिसमे लाहिर वाख मानिर वाखीम अब आलू के मिक्चर को हमने अच्छी कप यूज़ किया है और यह टू कप एट किये हैं आटे के आप किसी भी बाउल या फिर कप से मेज़र्मेंट कर सकते हैं और आटे को हमने चनी के मदद से चान लिया था अब इसमें आट कर देंगे 1 1-2 बिल स्पून के ज्वाइन और 1-2 बिल स्पून कॉल वन्जी 1 1-2 बिल से मिक्स कर लिया है इस तरह से मुठी में आटा बैंड होना चाहिए अगर नहीं हो रहा तो आप गी 1 डेबल स्पून या टू डबल स्पून कर सकते हैं यह हमने ले लिया है 1 कप पानी अब एट करेंगे सासत एट करेंगे और सासत मिक्स करेंगे तोड़ा सा और पानी अट करेंगे आटा जो है वह एक डोव में हो जाएगा तो मैं आपको बता दूंगे कितना पानी यूज हूआ है आटा जो है वो डोव की फ prevention हो चुका है आटा इस पानी हुना चाहिए 1-5 Cup से 1,5 cup पानी बज चुका है अब डोव को ऊपर से और 15 मिंटा क्रेस्ट पर रख देंगे लाइब बनाने के लिए एक बाउल ले लिया है इसमें एड़ करेंगे टू डबल स्पून आटा और टू डबल स्पून मैदा हाफ टीस्पून चिली फ्लेक्स एड़ कर देंगे और हाफ टीस्पून हल्दी एक चुटकी नमक एड़ करेंगे अब इसमें एड़ करेंगे PANY अब इस तरह से इतनी गाड़ी होने चाहिए अब इसमें आट करेंगे और हरा पॉदीना भी ऐसमें और माशला आटे को रेस्पे रखे वेर दस मिनट हो चुके हैं अब आटे को हम निकाल लेंगे बाल से अब इस तरह से रोल करेंगे आटे को अब दो बाट में आटे को कर लिया है हमने अब इसका पेड़ा बना लेंगे अब इसको बेलेंगे बेलन की मदद से अब इसको हमने बेल लिया है अब जो अलू का मिक्चर हमने बनाया था उससे लगाएंगे इसके उपर अच्छी तरह से और माशला यह जो स्नैक में आपके स अब इसके pieces करेंगे इस तरह से जो extra dough है से अटा देंगे इस तरह से हम pieces करते जाएंगे अब इस तरह से हमने cutting कर ली है अब एक piece उठाएंगे अब अतेरी के मदद से इसे भी प्रेस करेंगे उपर से इस तरह से अलका सा और माशला ये भी snack बन चुका है इसी तरह से दूसरे snack भी बनाएंगे अब इसी तरह से हम इस पेड़े को भी बेल लेंगे और snack बना लेंगे अब माशला सभी snacks हमने बना लिए हैं इस जबदाश ये पाई है इन snacks को fry करने स्टार्ट करते हैं बिसमे लाहर रौह माने रौहिम अब हमने कढ़ाई में oil ले लिया है flame on कर लेंगे और oil को गरम करेंगे अब एक snack उठाएंगे और इसे इस बैटर में अच्छे से coat कर लेंगे अब इस तरह से coating करने के बाद oil ले अट करेंगे जितने आप भी कढ़ाई में आसानी से snack टार्ट हो सकते हैं अब माशयला यह एक से fry हो चुके हैं इसमे लाहर राख माने रौकीम अब दूसरी से भी गुलन कल आरण तक प्राइब करेंगे अब माशयला यह snack fry हो चुके हैं इन्हें निकाल लेंगे माशयला आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी हैं अब इन्हें क्लियर्ट में निकल लेंगे पील ही नहीं हो रहा हिंगे चैन चेल ईग आटे से बनाया है अब इसे तरह से हम दूसरे नाथ करेंगे अब माशाला यह सनेक फ्राइओ हो चुके गया है निन्हें भी निकाल लेंगे चलिके‍द से टेटो वजी टेबल स्नैक को डिशाउट कर लिया है माशिल्ला बहुत ही जबदस बना है आप इस स्नैक्स की रेसिपी को अपने गर में जरूर प्राइ कीज़ेगा और मुझे फिल्बेक देना बिल्कुल ना भिलेगा आपको मेरी इजी स्नैक्स की रेसिपी कैसी लगी हमेश्य की तरहान छोड़ी स्नैक्स होती है जैनल पर फ़र्ष्ट आथ चनल को सब्सक्राइब को लिए बेल को प्रेस करना बिल्कुल ना भुलिए इस तरह आपको मेरी मजा रेसिपी का नौटिफिकेशन सबसे पहले फ्री जबरदस स्नैक्स बने हैं आप इसको टेस्ट करते हैं बिसमिल्हार राखमाने अब राखीम आपको तोड़ की दिखा देती हूं मार्शला आप देख सकते हैं आलू की स्टफिंग कितनी जबरदस लग रही है आप कैचप चटनी चाय के साथ खास सकते हैं जिसके साथ आप खाना पसंद करते हूं स्नैक कितने क्रिस्पी और अतने मज़ेदार बने हैं टेस्ट में इंशाला नेक्स वेसी पी के साथ फिर मेलेंगे अपना और अपने प्यारों करकें बहुत ज़्यदा खयाल थैक्स वर्चिंग अलाहाफ़ेज